देखिए, कथा तो सात दिन की होती है, इंटरव्यू अब दो पाँच मिनट का है, क्या ही समझाएंगे, पर बस इतना है कि कथा का उद्देश्य एक ही होता है कि आदमी कथा से कुछ सीख के जीवन में बदलाव लाए, क्योंकि बदलाव जीवन की एक बहुत बड़ी प्रक्रिया है और जब आप एक अच्छे बदलाव की ओर बढ़ते हैं तो आपका जीवन जो है वो कल्याणकारी बनता है। तो खान पान का बदलाव, बोलने का, रहने का, बुरी आदतों को त्यागने का और भगवान की भक्ति करने का, तो ये एक उद्देश्य कथा का हमेशा रहता है और वही मैंने यहाँ भी लोगों के आ, लोगों तक पहुँचाने का प्रयास किया।
देवी जी, जब अनिरुद्धा आचार्य महाराज जी से मिले थे, उनका बाइट लिए थे, तो उनका कहना था कि महिला यानी जी कन्या जो होती है वह हीरा होती है और पुरुष सोना, लेकिन कुछ माता बहनें हैं जो हीरा को छोड़कर सोना आ जाए तो काफी ज्यादा खुश होती हैं। क्या कुछ कहना चाहेंगे? यानी कि बेटा हो तो ज्यादा खुश होते हैं और बेटी हो तो नाराज हो जाते हैं कुछ माता है।
नहीं देखो, या तो उनको इस बात का ज्ञान नहीं है भली भांति से, क्योंकि मैं कथाओं में भी ये प्रसंग उठाती हूँ कि बेटा और बेटी में कोई भेद नहीं है आज के ज़माने में विशेषकर, क्योंकि आज का समय ऐसा है कि यहाँ बेटियों को भी एक अवसर चाहिए होता है। पहले के समय ये था कि बेटी घर का कारोबार नहीं संभाल सकती थी क्योंकि वो गृहिणी के रूप में रहती थी, पर आज समय बदला है। आज यहाँ लड़कियाँ काम भी कर रही हैं, पढ़ाई कर रही हैं, कथावाचक बन रही हैं, आगे बढ़ रही हैं। तो मेरे ख्याल से इसमें लोगों को समझना चाहिए कि इनमें कोई भेद नहीं है। आप लड़कियों को, बेटियों को अवसर दो तो वो आपको आपका नाम भी कमाएंगी और आपके परिवार का नाम रोशन करेंगी।
अच्छा देवी जी, आप चौदह साल के उम्र में ही शुरू कर दिया कथा करना, सात साल की उम्र में, सात साल की उम्र में ही। अभी की बेटियां होती है, उनकी माता पिता होते हैं, नाराज हो जाते हैं, ये सारा चीज छोड़ो, आप एसडीएम मतलब बढ़िया पदाधिकारी बनो, उनसे क्या कुछ कहेंगे?
देखिए, <laughs> मैं तो इतना ही कहूँगी कि अध्यात्म जो है वो आपको सब चीज़ देता है और मैं उसका अपना व्यक्तिगत अनुभव बता रही हूँ कि ये आपको सम्मान भी देता है, ये आपको आपकी जीविका भी चलाता है और सबसे बड़ी बात ये समाज का कल्याण करता है और भगवान की प्राप्ति का एक सबसे बड़ा साधन है। तो कोई भी बच्चा, किसी का भी बेटा बेटी, कोई भी बच्चा हो, अगर वो भक्ति से जुड़ रहा है, अध्यात्म से जुड़ रहा है, तो हर माता पिता को खुश होना चाहिए। क्योंकि एक तो आज का ज़माना ऐसा कि बच्चे जुड़ते ही नहीं अध्यात्म से, और अगर आपके बच्चे जुड़ रहे हैं तो उनको प्रोत्साहित करिए, उत्साह दीजिए ताकि वो आगे बढ़े और अपना भी कल्याण करें और समाज का भी करें।
देवी जी, आखिरी सवाल, हिंदू राष्ट्र होना चाहिए या नहीं?
हिंदू राष्ट्र है, था, हमेशा से ही था, पर बीच में थोड़ा सा कुछ गड़बड़ आ जाती है हमारी तरफ से ही, लेकिन फिर से कहीं ना कहीं एक संतों का आह्वान, एक समाज का एक मांग है कि भारत सचमुच हिंदू राष्ट्र ऑफिशियली भी घोषित हो, तो इसमें कोई दो राय नहीं। हिंदू राष्ट्र मतलब भारत सनातनियों का देश था, है और हमेशा रहेगा। तो हर भारतीय को इंतज़ार है कि जब ये हिंदू राष्ट्र बने, और मैं भी उसमें से एक हूँ।
अभी हमारी मौजूदगी बिहार बेगूसराय जिले में है और बिहार बेगूसराय जिले में देवी जी का आगमन हुआ था चेरिया बरियारपुर प्रखंड मुख्यालय में। पिछले सात दिन से कथा चला और आज इनका विदाई समारोह है। बाकी हम इनसे बातचीत करेंगे। देवी जी, सबसे पहले BBL NEWS में बहुत बहुत स्वागत।
धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद।
देवी जी, क्या कुछ कहेंगे, चेरिया बरियारपुर में आप आए, कैसा रहा कथा, किस तरह से रहा दर्शकों का माहौल?
बहुत अच्छा रहा, ऐतिहासिक रहा, क्योंकि इससे पहले भी एक बार मेरा यहाँ 2017 में आना हुआ और अब 5-6 साल बाद फिर से आना हुआ और लोगों में वही उत्साह, प्रेम, श्रद्धा थी और बड़ी संख्या में लोग आए और बड़ी शांति से अनुशासित ढंग से लोगों ने कथा को सुना, क्योंकि जब अधिक भीड़ होती है तो एक ही डर रहता है कि कहीं अनुशासनहीनता ना हो, पर ऐसा नहीं रहा। पूरी समिति ने अनुशासन को बना के रखा, व्यवस्थापकों ने, और बड़ा अच्छा कार्यक्रम मेरी दृष्टि में रहा।
बिल्कुल, अभी हमारे साथ जुड़े हुए थे देवी चित्रलेखा जी और इनसे बातचीत किया। बाकी आपका क्या राय है कमेंट करके जरूर बताएं। तो इसी तरह का न्यूज पाने के लिए जुड़े रहें BBL NEWS के साथ। धन्यवाद। जय।